चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो लाइक भी करिए और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। क्वेश्चन आपसे कह रहा है, कृतज्ञ का विलोम बताइए। कृतज्ञ कृतज्ञ मतलब होता है किए गए उपकार को मानने वाला। तो कृतज्ञ का विलोम क्या हो जाएगा? कृतघ्न हो जाएगा। अर्थात जो किए गए उपकार को न मानता हो उसे बोलते हैं कृतघ्न, और जो किए गए उपकार को मानता है उसे बोलते हैं कृतज्ञ। दोनों समझ में आ गया? चलिए नेक्स्ट कर आपसे, विभत्स का स्थायी भाव क्या होता है? विभत्स रस का स्थायी भाव जो कि हमने पिछले वीडियो में कमेंट किया था और सभी बच्चों का जवाब बिल्कुल सही था। विभत्स रस का स्थायी भाव होता है क्या? जुगुप्सा। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, जुगुप्सा या होता है घृणा। ठीक है, घृणा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि जल का पर्यायवाची नहीं है। देखिए जल का पर्यायवाची अर्थात कह सकते हैं कि देखो नीर भी होता है, तोय भी होता है, पय भी होता है, लेकिन पीयूष नहीं होता है। पीयूष किसका होता है? पीयूष होता है आपके अमृत का पर्यायवाची होता है। ठीक है, इस प्रकार से आंसर आपका कौन सा डी हो जाएगा। ये जल का पर्यायवाची नहीं है बल्कि किसका है? अमृत का है। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित किस वाक्य में वर्तनी संबंधी अशुद्धि है? वर्तनी संबंधी अशुद्धि है, देखते हैं। पहला कह रहा आपसे ईश्वर अंतर्यामी है, सही है। दूसरा, उज्जवल चांदनी में सैर का आनंद आता है। देखो हमने पढ़ लिया लेकिन गलती मिल गई आपके कहाँ पर? उज्जवल। देखिए उज्जवल इस प्रकार से नहीं लिखते हैं, उज्जवल लिखते किस प्रकार से? इस प्रकार से लिखते हैं, शुद्ध इस प्रकार होता है, इस प्रकार से ये आपका गलत है। आंसर राइट आपका बी हो जाएगा यहाँ पर, जो वर्तनी अशुद्धि है वो आपके बी वाले में है। नेक्स्ट कर आपसे, भाव जिसके हृदय में रहते हैं उसे क्या कहते हैं? भाव जिसके हृदय में रहते हैं उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं आश्रय। क्या बोलते हैं? आश्रय। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? तत्सम जो कि संस्कृत के शुद्ध शब्द होते हैं उन्हें हम लोग तत्सम कहते हैं। यहाँ पर आपको जो दिया है कौन सा? भ्राता। भ्राता यहाँ पर क्या है? ये आपका तत्सम है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट कर आपसे, वगीश का संधिविच्छेद होगा। वगीश, वगीश का संधि विच्छेद अर्थात ये आपका व्यंजन संधि है और ग का परिवर्तन आपकी क में हो जाता है, अर्थात बनेगा क्या? वाक धन ईश। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, वाक धन ईश हो जाएगा। ठीक है, देखो दोनों में आपका डिफरेंस है, यहाँ पर बड़ी ई लगेगी। ठीक है, नेक्स्ट कर आपसे, दोहरा लाभ अर्थ के लिए सही लोकोक्ति बताइए। दोहरा लाभ अर्थात कह सकते हैं आम के आम गुठलियों के दाम। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, आम के आम गुठलियों के दाम। नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर कि उपमेय में उपमान का निषेध रहित आरोप हो तो वहाँ कौन सा अलंकार होता है? तो देखो दो तीन पॉइंट आपके होते हैं। अगर आरोप कह दे या कह सकते हैं उससे आपका तुलना हो रही है तो हमेशा वहाँ पर होता है कौन सा? रूपक अलंकार। अगर वहाँ पर बोल दे कि उपमेय उपमान का समानता हो रही है तो समानता जहाँ होती है वो आपका उपमा अलंकार होता है। जहाँ पर कह सकते हैं संभावना होती है वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। इस प्रकार से यहाँ पर क्या हो रहा है? आरोप या कह सकते हैं भेद रहित आपका तुलना हो रही है, जो कि ऑप्शन राइट आपका भी हो जाएगा, रूपक अलंकार कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट कर आपसे, दशानन में कौन सा समास है? दशानन, दस है आनंद जिनके, अर्थात कह सकते हैं रावण को।
और जब विशेष अर्थ निकलता है वो आपका कौन सा समास होता है? बहुव्रीहि समास होता है। इसमें से दोनों पद प्रधान नहीं होते हैं, बल्कि बनने वाला तीसरा पद क्या होता है? प्रधान होता है। ऑप्शन राइट आपका सी सही हो जाएगा। अगला है कि सुवर्ण को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर में कौन सा अलंकार है? देखो सुवर्ण अर्थात सुवर्ण के तीन आप ये कह सकते हैं अर्थ होते हैं। क्या अर्थ होते हैं? कवि के लिए सुंदर वर्ड आपकी जरूरत होती है, सुंदर वर्ण हो जाएगा। व्यभिचारी के लिए सुंदर स्त्री की जरूरत होती है और कह सकते हैं चोर के लिए स्वर्ण की। अर्थात इस सुवर्ण के जो सुवर्ण आपको दिया इसके तीन अर्थ निकल रहे हैं। शब्द एक है, अर्थ कह सकते हैं अनेक है। जब शब्द एक हो अर्थ अनेक हो उसे कहते हैं श्लेष। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से अनेकार्थी शब्द कौन सा है? अनेकार्थी, देखिए अनेकार्थी की अगर बात होती है कि उसके अनेक अर्थ निकलते ही चले जाएं, अर्थात यहाँ पर आपको आंसर दिख रहा होगा, ऑप्शन आपका डी दिया है गुरु। देखिए गुरु के बहुत नाम होते हैं, कह सकते हैं इनके, जैसे आपका शिक्षक हो गया, बड़ा कह सकते हैं, आपके कह सकते हैं कि इन्हें हम लोग श्रेष्ठ भी कह सकते हैं, बृहस्पति भी कह सकते हैं, अर्थात गुरु के कई नाम होते हैं। इस प्रकार से आंसर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि जिसे नहीं जीता जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द बताइए। जिसे नहीं जीता जा सके उसे बोलते हैं अजय, अर्थात वो अमर हो चुका है। तो इस प्रकार से आंसर आपका हो जाएगा अजय। लेकिन हम लोग अमर का प्रयोग नहीं करते, किसका बोलते हैं? अजय हो चुका है, ठीक है, ए नंबर। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? कौन सा शब्द तद्भव है? तो देखो यहाँ पर तद्भव शब्द आपका कौन सा है? वत्स, रात्रि, वायु। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा काज। जो काज है ये आपका क्या है? तद्भव शब्द है। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे बेइज्जत करना अर्थ के लिए सही मुहावरा बताइए। बेइज्जत करना अर्थात कह सकते हैं पगड़ी उछालना। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा पगड़ी उछालना। नेक्स्ट कर आपसे किए गए उपकार को मानने वाला के लिए एक शब्द बताइए। जो किए गए उपकार को मानता है उसे क्या कहते हैं? हमने आज की वीडियो में पहला ही प्रश्न आपको बताया है और इसका जवाब हमें चाहिए सभी बच्चों से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य भूतकाल का है? भूतकाल का है तो देखिए यदि वह जाता तो मैं भी जाता, इसका मतलब कहाँ की बात हो रही है? आपके भूत की बात हो रही है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आंसर आपका ए ही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे कि वचन की दृष्टि से अशुद्ध वाक्य बताइए। वचन की दृष्टि से यहाँ पर देखते हैं, करा प्रत्येक व्यक्ति यही कहेगा, सही है। दूसरा है हर एक कुआँ मीठे जल का नहीं होता है, ये भी सही है। मैं उनकी सज्जनता पर मुग्ध हूँ, ये भी सही है। अगला है डी नंबर, उसका प्राण निकल गया। तो देखो उसका प्राण नहीं होता है, उसके प्राण निकल गए, क्योंकि प्राण हमेशा होता है बहुवचन में प्रयोग करते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर होना चाहिए उसके प्राण निकल गए। तो ऑप्शन आपका गलती कौन है? डी वाला आपका गलती था। ओके चलिए नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से रीत काल के कवि कौन है? रीत काल के कवि, तो देखो रीत काल के कवि आपके हो जाएंगे, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, आपके वृंद। वृंद का जो जन्म हुआ था ये आपके कवि कहाँ के हैं? तो आपके मथुरा के आसपास इनका जन्म हुआ था वृंद का, और ये रीत काल के कवि हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कर आपसे, सूर्योदय में कौन सी संधि है? सूर्योदय अर्थात अगर इसे तोड़ेंगे तो बनेगा सूर्य धन उदय, ठीक है, सूर्य धन उदय बनेगा, जो कि कह सकते हैं ये आपकी गुण संधि है। ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा गुण संधि। वैसे भी हमने आपको पहचान के लिए बताया था जहां पर ओ होता है वहां पर हमेशा क्या होती है, आपकी गुण संधि होती है। समझ में आया ना? चलिए नेक्स्ट कर आपसे, अंक शब्द के अनाकार्थी शब्द समूह का चयन कीजिए। पिछले वीडियो में भी ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला था, एक बच्चे कमेंट भी आया था कि सर ऐसा नहीं होगा, और हमारे चैनल से जुड़े हुए जो पुराने बच्चे इतने होशियार हो गए हैं कि वो ऑलरेडी जवाब दे देते हैं। यहाँ पर अंक के अर्थ होते हैं, जैसे आपका गोद भी है, संख्या भी है और अध्याय, अर्थात ये हो जाए ऑप्शन राइट आपका कौन सा हो जाएगा, बी सही हो जाएगा, ठीक है। अगला है कि चिर और चीर के अर्थ सही विकल्प बताइए। चिर का अर्थ क्या होता है और चीर का अर्थ क्या होता है? देखो चिर का अर्थ होता है पुराना और चीर का अर्थ होता है वस्त्र। इस प्रकार से इसका आंसर कौन हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा। ये इसका कह सकते हैं मिलान सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट करें आपसे, वचन किसका बोध कराता है? वचन किसका बोध कराता है? तो भाई याद रखिएगा, वचन जो होते हैं वो प्राणी या वस्तु के एक या अनेक होने की बात करता है। देखो आंसर आपका ए हो जाएगा। ये वचन वाले नहीं है कि हम आपकी वचन मतलब हम आपको वचन देते हैं, हम आपको ये बोलेंगे, वो चीज़ नहीं है। ये वचन कौन से, एक वचन बहुवचन है, ठीक है। तो वचन जो बोध कराते हैं प्राणी या वस्तु के एक या अनेक होने का, ठीक है। आंसर राइट आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट करें आपसे, व्याकरण में काल का क्या अर्थ होता है? तो याद रखिए व्याकरण, जो व्याकरण पढ़ते हैं वो काल कौन होता है, समय वाला होता है, पास्ट फ्यूचर है ना। आंसर आप, आपका बी हो जाएगा। अगला है कि दोहा छंद में कितने चरण होते हैं? हमने आपको एक वीडियो प्रोवाइड कराया है, लगभग लगभग अस्सी परसेंट आपको उसी वीडियो से मिल रहा है। हमने एक वीडियो अपलोड किया था लेकिन बच्चों का रिस्पॉन्स नहीं आया, वो लोग थ्योरी नहीं पढ़ना चाहते हैं, सिर्फ ऑब्जेक्टिव टेस्ट लगाना चाहते हैं, और जबकि एग्जाम में पीछे बाहर निकल के आ जाते हैं, कुछ नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो कभी-कभी अगर हम वीडियो अपलोड करते हैं थ्योरी का तो इसका मतलब वो बहुत ही बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन होंगे, बहुत ही अच्छा होगा, इसलिए हम आपको थ्योरी यहाँ पर अपलोड कर देते हैं, ठीक है। तो दोहा छंद में कितने चरण होते हैं? तो बिल्कुल सिंपल है, चार चरण होते हैं, ठीक है। दोहे में कितने होते हैं? चार चरण होते हैं। और पहले और तीसरे में कितने मात्राएं होती हैं? आपकी तेरह तेरह मात्राएं होती हैं, ठीक है। पहले और तीसरे में कितनी कितनी? तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। और दूसरे चौथे में जो होती हैं वो आपकी ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, उसे हम लोग बोलते हैं दोहा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कर आपसे कि राजा ने ब्राह्मण को धन दिया, यहाँ पर दिया है, कह रहा है ब्राह्मण को धन दिया, यहाँ पर आपसे कह रहा है रेखांकित शब्द में कारक पूछा है। देखो कारक पढ़ लीजिए, हमेशा से आपको कह रहे हैं कि आठ कारक होते हैं, आठ कारक को आसानी से रख सकते हैं। ब्राह्मण को यहाँ पर धन दिया अर्थात देना जो होता है, एक प्रकार से कह सकते हैं कि ये जो आपका हो जाएगा संप्रदान कारक हो जाएगा, ठीक है। तो ब्राह्मण को यहाँ पर हो जाएगा संप्रदान कारक। नेक्स्ट कर आपसे लिंग की दृष्टि से अशुद्ध वाक्य बताइए। लिंग की दृष्टि से अशुद्ध वाक्य आपसे पूछा है, कह रहा आपसे मोटा या आदमी आया, आपकी चरित्र अच्छी है, आपका चरित्र अच्छा है, ये होना चाहिए। बी नंबर आपका यहाँ पर गलत है, ठीक है, बी नंबर। नेक्स्ट कर आपसे कामायनी के रचनाकार, देखो हमेशा से आपकी एग्जाम में कामायनी पूछा जाता है, इसका कारण कोई समझते हैं? तो कामायनी इसलिए पूछा जाता है, सबसे पहले इसका आंसर पता करते हैं। कामायनी के रचनाकार हैं आपके जयशंकर प्रसाद, ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा। देखो कामायनी एक महाकाव्य है, क्या है? कामायनी एक महाकाव्य है जो कि आधुनिक छायावादी कवि के रूप में सर्वोत्तम आपका ये काव्य है, ठीक है, हिंदी का सर्वोत्तम काव्य है आधुनिक छायावादी का, इसलिए कह सकते हैं ये क्वेश्चन आपका हमेशा रिपीट होता है। नेक्स्ट कर आपसे रंगीला शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? हमने आपको बताया था कि रंगीला अर्थात कह सकते हो कोई भी शब्द हो उसे तीन बार बोलोगे तो लास्ट वाला वर्ड निकलेगा आपको, वही आपका प्रत्यय होगा। जैसे रंगीला, रंगीला, गीला, गीला, ऐसे निकल रहा है, रंगीला, ईला निकल आया है। लास्ट में देखो तीसरा वर्ड आपको निकला है ना, पहले आपको लगभग निकलेगा इस प्रकार से, लेकिन जो शुद्ध निकलेगा आपका रंगीला। क्यों? इसे तोड़ना अगर जानते हैं तो आंसर हो जाएगा रंग, क्या हो जाएगा? रंग धन ईला। इस प्रकार से एक वर्ड का अर्थ जरूर निकलना चाहिए। जब तक एक वर्ड का अर्थ नहीं निकलेगा इसका मतलब आपका ये प्रत्यय और उपसर्ग गलत है, ठीक है ना। चलिए इसका आंसर होगा डी नंबर। नेक्स्ट कर आपसे सम उपसर्ग से बना शब्द कौन है? सम उपसर्ग से बना शब्द, तो देखो सम शब्द आपके संयोग में भी लग रहा है और समभाव अगर इसे तोड़ेंगे तो यहाँ पर आपका सी वाला भी होगा, अर्थात इसमें आंसर आपका ए प्लस सी होना चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपका सिर्फ आयोग ने ए ही दिया है, बल्कि गलत है, यहाँ पर आंसर आपका ए और सी होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि निम्नलिखित में से किस वाक्य में सर्वनाम का प्रयोग हुआ है? भाई सर्वनाम मतलब होता है जो संज्ञा की विशेषता बताता है, और यहाँ पर संज्ञा का काम कौन कर रहा है? जो आपके यहाँ पर दिया है मैं, देखो मैं, ये जो आपका क्या है, क्या ये आपका सर्वनाम है। तो इस प्रकार से इकतीस का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? और हमने बताया था कि स्त्रीलिंग की पहचान करने के लिए कैसा और कैसी, अगर वर्ड में अगर क्वेश्चन करते हैं, अगर ट्रिक आपको समझ में आ रही है तो अच्छी बात है, नहीं आ रही तो अपने हिसाब से रटना चाहो तो रट सकते हो, ठीक है। यहाँ पर है कृपा, अगर वर्ड को यूज किया जाए, कृपा, आपकी कृपा होगी, आपकी मतलब कह सकते हैं आपका तो बोला, आपका अगर होता तो कह सकते हैं पुरुषवाचक होता, आपकी बोला है इसको मतलब कह सकते हैं स्त्रीलिंग कौन है आपका, ए ही है, ठीक है। बस ये वर्ड होता है कि किस प्रकार से यूज करना है, अगर यूज करना अर्थात किसी सेंटेंस में किस प्रकार से यूज किया जाता है तो अगर आसानी समझ सकते हैं। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? पुल्लिंग, देखो भवदिया, डिबिया, साध्वी, ये तो आपकी स्त्रीलिंग है, लेकिन संचालक, ठीक है, इस संस्था का संचालक कौन है, है ना, ऐसे वर्ड बोलते हैं। तो यहाँ पर डी नंबर आपका हो जाएगा कौन सा, पुल्लिंग हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे विशेषण किस शब्द की विशेषता बताता है? भाई विशेषण किस शब्द की विशेषता बताता है? ये बताता है आपकी संज्ञा की। ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा संज्ञा। नेक्स्ट कर आपसे, कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं? कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं भाई? तो ये होते हैं आपके दो। कौन कौन? आपकी सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। यहाँ पर कर्म के आधार पर पूछा है तो सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला दिया यहाँ पर गद्यांश। और हमने बताया था कि हर एक गद्यांश कठिन नहीं होता है, हर एक गद्यांश जरूरी नहीं कि आपको पढ़ना पड़े, क्योंकि कुछ गद्यांश होते हैं जो कि आपने हमेशा पढ़ा होगा। जैसे कि आज के गद्यांश में दिया है, जो आपका युद्ध हुआ था विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध, उसके बारे में दिया है कि कौन सा देश किसके साथ था, कैसा नहीं है। और अगर नहीं पढ़ा है तो आप इसको पढ़ सकते हैं एक बार। और हमने बताया कि हमेशा जो गद्यांश होता है सॉल्व करने के लिए सबसे पहले प्रश्न पढ़िए, आंसर आपको आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको बिना गद्यांश के अगर आपने पढ़ा होगा जो आपका प्रथम विश्व युद्ध रहा है तो आप आसानी से जवाब दे सकते हैं। देखिए आपसे कह रहा है कि मित्र शक्तियों का प्रमुख शत्रु कौन था? मित्र शक्तियों का प्रमुख शत्रु कौन था? ये शत्रु था आपका जर्मनी। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, मित्र राष्ट्रों का शांति सम्मेलन कहाँ हुआ? मित्र राष्ट्रों का शांति सम्मेलन कहाँ हुआ था भाई? ये सम्मेलन हुआ था आपके पेरिस में। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। ये एक प्रकार से जीके है, याद रखिएगा। अगला है कि शांति सम्मेलन के समय संयुक्त राज्य का राष्ट्रपति कौन था? तो राष्ट्रपति कौन था भाई? ये थे आपके विल्सन। ऑप्शन राइट आपका अड़तीस का हो जाएगा डी। ठीक है, नेक्स्ट कर आपसे, जर्मनी के आत्मसमर्पण का मुख्य आधार क्या था? जर्मनी ने आत्मसमर्पण किया था, इसका आधार क्या था? तो कह सकते हैं विल्सन के चौदह सूत्र। उनतालीस ऑप्शन आपका ए, विल्सन के चौदह सूत्र। नेक्स्ट कर आपसे, विल्सन के चौदह, विल्सन के घोषणा में क्या शामिल नहीं था? तो विल्सन ने जो घोषणा पत्र बनाया था उसमें से शामिल कौन नहीं था? डी नंबर, कि किसी देश पर आक्रमण नहीं किया जाए, ये पॉइंट वहां पर ऐड नहीं किया था। ठीक है, अब यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर जो पांच क्वेश्चन थे हमने सॉल्व किया है। क्यों? क्योंकि इसके पहले आपने प्रथम विश्व युद्ध पढ़ा होगा, ये कह सकते हैं जी का जीके का पोर्शन था जो कि आपको आना ही चाहिए। ठीक है, चलिए अब आते हैं यहाँ पर हम लोग जो कि आपके अगले पॉइंट में, जहाँ तहाँ मज्जा मांस रुचिर लखि परत बगारे, जी जित जित छिटके हाथ से तो कहो कहो रत नारे। हमने आपको बताया था कि जहाँ कभी भी रसों में अगर मांस मिल जाए, हड्डी मिल जाए, बाज मिल जाए, हमेशा वहाँ पर आपका कौन सा हो जाएगा? विभत्स रस होगा। इसका मतलब ये है कि आप किसी रोड से जा रहे हैं और अचानक मान लो कहीं पर आपका एक्सीडेंट हो या मतलब किसी एक्सीडेंट कोई व्यक्ति हो गया हो, वहाँ पर कोई ना हो, वहाँ पर कुत्ते चिड़िया वगैरह इस प्रकार से हो, तो आपको बड़ा अजीब लगेगा और घिन लगेगा, है ना। या मान लीजिए कहीं कब्रिस्तान में जाते हैं जहाँ पर जानवरों जानवर पड़े हैं, ऐसी स्थिति में क्या होता है, वहाँ पर मांस ऐसे वर्ड आपको देखने को मिलेंगे, तो हमेशा क्या होता है, विभत्स रस होता है। ऑप्शन राइट आपको यहाँ पर ए हो जाएगा, विभत्स रस या घृणा रस। समझ में आ गया ना। चलिए नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है भाई? तो हमेशा से आपको पढ़ाया है कि हिंदी भाषा लिखी जाती है आपकी देवनागरी लिपि में। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, अनुनासिक का संबंध होता है। अनुनासिक का संबंध जो होता है भाई किससे होता है? तो अनुनासिक का संबंध होता है ये आपकी नाक और मुंह दोनों से। जैसे आपका अंक होता है ना, अंक और आहा, तो भाई कहाँ से बोलते हैं? नाक से बोलते हैं, मुंह से बोलते हैं। क्या नाक से केवल बोल पाओगे ना? नहीं बोल पाओगे ना। तो अंक जो होते हैं वो आपके मुंह से और नाक दोनों से निकलते हैं। इस प्रकार से आंसर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, किस समास के दोनों शब्दों के समानाधिकरण होने पर कर्मधारय समास होता है? बताइए भाई, किस समास के दोनों शब्दों के समान अधिकरण होने पर कर्मधारय समास होता है? चवालीस का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? राइट आंसर आपको हो जाएगा यहाँ पर तत्पुरुष समास, ए नंबर आपका हो जाएगा। ठीक है, मतलब हमने बताया था कि कर्मधारय समास कोई एक नया समास नहीं है, ये जो निकला है वो आपके तत्पुरुष समास से निकला है। कुछ रूल होते हैं जो आपके तत्पुरुष से मेल नहीं खाते हैं, इसलिए एक विशेष आपका निकाल के रख दिया गया कर्मधारय समास। ठीक है, तो जब कभी कर्मधारय समास नहीं होता है इसका मतलब आपका वो कौन होता है? तत्पुरुष होता है, इसी का अंग है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे कि अर्धसममात्रिक छंद जाति का मतलब अर्धसममात्रिक जाति का छंद है। एक ही वीडियो बताया था हमने और वही क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं। ठीक है, देखो अर्धसममात्रिक छंद मतलब क्या होता है, जैसे दोहा होता है चार चरण होते हैं, उसमें से देखो एक में कह सकते हैं कि जैसे प्रथम और तृतीय में तेरह तेरह मात्रा होते हैं, मतलब कह सकते हैं कि ये जो आपका दोहा है ये आपका कैसा है, अर्धसम मात्रिक छंद है। ठीक है, आंसर राइट आपका यहाँ पर बी हो जाएगा। ठीक है, पैंतालीस का ऑप्शन राइट आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ओके, और नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं, यहाँ पर देखो रोला जो होता है ये सममात्रिक है, क्यों? क्योंकि रोला में आपके कह सकते हैं आपकी चौबीस होते हैं, चौपाई में कितने होते हैं, सोलह होते हैं प्रत्येक कह सकते हैं उसमें, है ना। तो इस प्रकार से ये तो सम है, लेकिन आपका यहाँ पर अर्धसम कौन है, दोहा है। ठीक है, अच्छा कुंडलियाँ क्या होती हैं, कुंडलियाँ भी हमने बताया था, कुंडलियाँ जो होती हैं इनमें आपके लगभग चौबीस मात्रा होती हैं, लेकिन कुंडलियाँ बनती किससे हैं, दो दोहे की आपकी कड़ी होती हैं और चार होती हैं उल्लाला की। ठीक है, तो इस प्रकार से कह सकते हैं आपकी कुंडली बनती है। हमने वीडियो बनाया था, आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे समझाया था, मात्राएं लगी हुई समझाया था। एक बार देखोगे तो आपको हमेशा याद रहेंगे, इतना है। ठीक है, अगला है कि हिंदी की मूल उत्पत्ति किससे मानी जाती है। तो देखो हिंदी की मूल उत्पत्ति की बात करें तो आपकी सौर सेनी से आई है, मतलब एक प्रकार से अपभ्रंश है और अपभ्रंश के कई प्रकार के पार्ट किए गए हैं। हाँ, अगर ये पूछ लिया था कि हिंदी की आदि जननी किसे कहते हैं, तब आपकी संस्कृत होती, वो भी लिखने वाली संस्कृत जो कि वैदिक में अर्थात जो आपके वेद पुराण लिखे गए हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट कर आपसे, औंधी खोपड़ी लोकोक्ति का क्या अर्थ है। यहाँ पर चारों ऑप्शन आपके कंफ्यूज देंगे। औंधी खोपड़ी अर्थात कह सकते हैं औंधी खोपड़ी मतलब होता है ऑप्शन राइट आपको हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर, मूर्ख होना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। यहाँ पर आपकी चार ऑप्शन है और आपको यहाँ पर शुद्ध वर्तनी देखा है जो कि लगभग हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं। यहाँ पर शुद्ध वर्तनी आपकी ऋषि जो इस प्रकार से बी नंबर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है, उत धन हार के योग से कौन सा शब्द बनेगा? उत धन हार अर्थात बनेगा क्या? उद्धार बनेगा, ठीक है, उद्धार। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, उद्धार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? प्रत्यय क्या होता है? प्रत्यय किसी भी शब्द के लास्ट में जुड़ा होता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर दिया है, हमने बताया था कि उसे तोड़ने में एक आपका अर्थ निकलना चाहिए, तभी आपका मान्य होगा कि नहीं ये उपसर्ग है या प्रत्यय है। जैसे यहाँ पर वी अगर करोगे तो कल कोई मतलब निकलेगा नहीं होगा, क्योंकि प्रत्यय पूछा है तो इस प्रकार से ये भी नहीं, ये भी नहीं है, क्योंकि आपको प्रत्यय भी पता होना चाहिए कि कौन कौन प्रत्यय होते हैं। देखो यहाँ पर दिया है धनिक, तो यहाँ पर देखो अगर तोड़ा जाए धन धन इक, धन धन इक तोड़ा जाए तो एक आपका प्रत्यय निकला है ना, और एक आपका प्रत्यय होता भी है, तो इस प्रकार से आंसर आपका डी हो जाएगा। देखो आपको थोड़ा बहुत तो मेहनत करनी ही पड़ेगी अगर आपको टेस्ट लगाना है तो थोड़ा बहुत अगर आप मतलब कि एक हफ्ते में एक बार भी अगर नोट्स आप उठा के देख लेंगे ना तो आपको महीना भर उठाना नहीं पड़ेगा हिंदी में, इतना पक्का है, ठीक है। हिंदी इतनी बड़ा कह सकते हैं बहुत बड़ा सिलेबस नहीं होता है ना, बहुत बड़ी कोई तोप है, है ना, बिल्कुल सिंपल होता है। थोड़ा सा मेहनत करो, ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आप ला सकते हैं। अगला है कि जिन शब्दों की उत्पत्ति का पता नहीं चलता है उन्हें कहा जाता है। तो भाई जिन शब्दों की उत्पत्ति का पता नहीं चलता है उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, इन्हें हम बोल देते हैं जो आपके देशज शब्द होते हैं, ठीक है, देशज शब्द, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। अगला है संधि शब्द है, संधि शब्द क्या है? तो भाई संधि शब्द आपको कह सकते हैं ये आपको एक प्रकार का तत्सम शब्द है, ठीक है, ये नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे यह घोड़ा अच्छा है, इस वाक्य में यह शब्द क्या है? अभी हमने बताया था यह वह ये सब आपके क्या होते हैं, ये आपके सर्वनाम होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर तिरपन का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा बी नंबर सर्वनाम। नेक्स्ट कर आपसे कि वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, देखो कोई वृक्ष है और पत्ते हैं, इसका मतलब पत्ते वृक्ष से अलग हो रहे होंगे, और जब अलग होते हैं तो कारक चिन्हों में जो अलग होना होता है वो आपका अपादान कारक होता है, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग, तो भाई सूर्य शब्द का अगर स्त्रीलिंग बनाएंगे तो आपका सूर्या बनेगा, क्या बनेगा? सूर्या। और याद रखिए आप लोग सूर्याणी न करना ना कुछ करना, आंसर आपका बी होता है, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे अर्वाचीन का सही विलोम बताइए। अर्वाचीन मतलब होता है आधुनिक, या कह सकते हैं आपका नया, ठीक है। तो आधुनिक है, इसका आपका हो जाएगा अपोजिट प्राचीन हो जाएगा, पुराना, अर्थात ऑप्शन राइट आपका कौन हो जाएगा? सी, अर्वाचीन का प्राचीन। नेक्स्ट कर आपसे रेशमी टाई, रेशमी टाई एकांकी संग्रह की रचनाकार कौन है? तो याद रखिए रेशमी टाई के एकांकी की जो आपकी रचयिता हैं वो आपकी राम कुमार वर्मा है, ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य का चयन कीजिए। मिश्र वाक्य, देखो मिश्र वाक्य हमने आपको कुछ पॉइंट बताए थे कि अगर वो दो चार पॉइंट आप अगर पढ़ लेते हैं, और हमने आपसे बता भी दिया है कि ये टॉपिक आप पढ़ लीजिए, हंड्रेड परसेंट नहीं एक सौ बीस परसेंट आपको ये प्रश्न जरूर देखने को मिलता है। बस सिंपल होता है, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और आपका मिश्र वाक्य, है ना।
तो यहाँ पर आपका जो मिश्र वाक्य है, इसका मतलब कहना कह सकते हैं कि संबंध होगा पहले वाक्य से। देखो जैसे आपका दिया वह व्यक्ति कौन सा है जिसने महात्मा गांधी का नाम ना सुना हो। तो ये संबंध है ना, उस व्यक्ति का संबंध है जिसने सुना नहीं, अर्थात जिसने क्या है, एक संबंध व्यक्त कर रहा है ना इससे इससे। तो इस प्रकार का जो वर्ड होता है जिसने वगैरह, जिसने, जिसको इस वर्ड होते हैं मिश्र वाक्य में होते हैं। आंसर आपका डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे वाक्य के घटक होते हैं, याद रखिए बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन आपका ये बनने वाला है। वाक्य के घटक बिल्कुल सिंपल है लेकिन एक नंबर का है, ठीक है। वाक्य के घटक होते हैं दो, उद्देश्य और विधेय। अगर किसी भी वाक्य में एक विदेश विधेय है और एक उद्देश्य है, इसका मतलब वो आपका सरल वाक्य होता है। इस प्रकार से याद रखिए वाक्य में दो चीज जरूर होते हैं, उद्देश्य होता है और आपका विधेय होता है। ए नंबर आपका हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन आपसे लिए है, गीतांजलि में किस संधि का प्रयोग हुआ है? गीतांजलि अगर इसे तोड़ा जाए गीतांजलि को तो आपका बनेगा गीत धन अंजलि, ठीक है, तो ये गीतांजलि हो जाएगा। और यहाँ पर देखा जाए गीतांजलि तो ये तो समझ में आ गया, ये है आपका स्वर संधि में है, ठीक है। और कह सकते हैं प्लेलिस्ट बना दिया है जहाँ पर आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी सभी आपकी वीडियो देखने को मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।